इसके भी यादमखो कि मैं समसार में चांते हूए सत्यु में जाना चाहते हूँ, देलका बनना चाहते हूँ लेकि करम कैसे करे। जो कर ऊपर कोई देखतak है, ना हरवां देखता है ने कहें महरला लगा हुआ है वो इने देखता है, हर एक केवे कर्म अपने अंदर भरता है, उसी को तब कहते हैं, अंत में यमराज आया, यमराज को नहीं है, धर्मराज को नहीं है, अपने केवे कर्म उसके सामने भूत के रूम में आते हैं, डरा के देखा, आपने ये कर्म किया, आपने ये कर्म किया, अ सब्सक्राइं करते हूँ, घर में जादो लगा तो संसार में रहो, गाड़ी चलाओ, खेती में काम करो, दुकान में काम करो, नौकरी करो, सब कुछ करो करो, कोई छोड़ना नहीं, करमों से सन्यास नहीं, लेकिन सन्यास किस्ते, आपने गलब पिचार उजादा, अच्छे पिचार धारक, को कोई मौंद रखते है, मुख का मौंद रखते है, क्या फाइदा, मन भी गलप जळता है, मुख का मौंद रखते है, क्या फैदा लए, मन में आज, कोई भी देना, विचार नहीं करोगा, ये वरत चनि, मन दूर चीज़े करता है मुख से आज मैं घौणगा पाने पेटे मुख से बोले के ने क्या फैदा है मुख से बोले यहाई मन तो बोट रहा है तो मौत व्रत किसका स्टूर ने यह भक्ती वाला है मन का मन का मन का गौनर मन गजब विचार मं करे बाबा का एक ज्यान का चिंदन करें, किसको मिले एक ज्यान का ही सुनाएं, इंदर उदर की बातें मुझे नहीं सुना, पता होते हुए, यह व्रत है, हम दुसरी चीज नहीं बोलते हैं, व्यारत बातें नहीं बोलते हैं, व्यारत बातें स्थोस्थे नहीं हैं, इसको कहते है तो कर्मों पर ध्यान देना, कर्म श्रीष टाहिए, हम कर्म करने के लिए गुरुक्षे तुम्हें आये, एक कर्म करने का धर्म है हमारा, लेकिन कर्म कैसे करते हो, श्रीमत के अनुसार कर्म करते हो, तो एक का पदम गुना मिलेगा, मन मत से कर्म करते हो, एक का एक गुना मिले झालब कर दो कर दो दो है।